हेलो दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल jacpur पे। तो आज के इस वीडियो में हम लोग Class 10 का उर्दू का जो है सेट फाइव या सिक्स ये होने वाला है, देख लीजिएगा। इसके पहले भी हमने चार या पांच पार्ट चैनल पे अपलोड कर दिया है, यदि आप लोगों ने नहीं देखा है तो उसको देख लीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या नहीं तो इसी वीडियो के लास्ट में भी आपको फोल्डर दिखाई देगा जिस पे आप क्लिक करके आप अपने सभी वीडियो को आसानी से देख सकते हो। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा, शुरू से लेकर अंत तक बने रहना है। और यदि आप हमारे चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पे चला जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखिए आप लोगों को पैसेज भी मिलेगा वहाँ पर, ऐसा नहीं कि आप लोगों को पैसेज नहीं मिलेगा, ठीक है। तो सबसे पहले आप लोग पैसेज को ध्यानपूर्वक पढ़ लीजिए, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए या फिर वीडियो रोक करके भी आप इसको आसानी से पढ़ पाओगे, ठीक है। इसको अच्छे से पढ़ लेना है। पढ़ने के बाद कुछ सवाल और जवाब है, इसका आंसर आप लोगों को करना होगा। सबसे पहले सवाल में देखिए आपसे कहा जा रहा है कि जेल में से, आ, जेल में से क्या हमारे कीमती असासे हैं। पहली बात मैं आपको बता दूँ कि उर्दू Topic जो है हमारा नहीं है, अगर पढ़ने में थोड़ा बहुत भी मिस्टेक होता है तो उसको नज़रअंदाज करना है आप लोगों को, ठीक है। अब मैं थोड़ा हेल्प करना चाह रहा हूँ आप लोगों को, क्योंकि पूरे यूट्यूब पर कोई भी आप लोगों को Jac board का उर्दू तो नहीं पढ़ा नहीं रहा है, तो मैंने सोचा कि चलो आप लोगों की थोड़ी बहुत हेल्प हो जाए। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शंस जो है आपका लोहा है, सोना है, पेड़ पौधे हैं या फिर जानवर है, ठीक है। तो राइट आंसर हो जाएगा इसमें ऑप्शन नंबर जेल में से क्या हमारे लिए कीमती असासे हैं, तो लोहा सोना तो नहीं होगा, लेकिन यहाँ पर जो राइट आंसर होना चाहिए वो होना चाहिए ऑप्शन नंबर सी, पेड़ और पौधे, क्योंकि पेड़ और पौधे नहीं रहेंगे तो ऑक्सीजन नहीं होगा, और ऑक्सीजन नहीं होगा तो फिर हम लोग जिएंगे कैसे, ठीक है। जब हम ही लोग नहीं जिएंगे तो फिर सोना चांदी किस काम का, ठीक है। क्वेश्चन नंबर दो पे कह रहा है कि माहौलियात की कौन सा कौन बरकरार रखते हैं, माहौलियात को कौन बरकरार रखते हैं, ये आपको बतानी है। ऑप्शंस देखिए ध्यान से, ऑप्शंस को अगर आप देखोगे तो पानी, पेड़ पौधे, हाथी या फिर हवा। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, क्या हो जाएगा, पेड़ पौधे। में से किस वजह से पेड़ पौधों का रंग हरा होता है, कार्बन है, ऑक्सीजन है, और ये क्या लिखा है, लगता है स्पेलिंग यहाँ पे मिस्टेक है, ठीक है। यहाँ पे क्लोरोफिल होना चाहिए, ठीक है, फिल से यहाँ पे क्लोरोफिल होना चाहिए, आ, या और यहाँ पे है आपका मीथेन है। तो राइट आंसर ऑप्शन सी होगा, क्लोरोफिल हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आते हैं चार पे। क्वेश्चन नंबर चार में कह रहा है कि जिन पौधों में आ, मक मकवर मक्रोफिल नहीं होते, यानी क्लोरोफिल को ही बोला जा रहा है, ठीक है, नहीं होता है, वो क्या कहलाते हैं। फंगस हो गया, वायरस हो गया, अमीबा हो गया या फिर अलिगी हो गया, क्या कहलाएगा ये आपको बतानी है। तो इसका जो राइट आंसर होगा ना वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, फंगस हो जाएगा। क्या हो जाएगा, फंगस हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आते हैं पाँच पे। क्वेश्चन नंबर पाँच में आपसे कहा जा रहा है कि जेल में से किस वजह आ, किस वजह कर ज़िंदगी की ज़रूरियात पूरी नहीं हो सकती है, ठीक है। तो ऑप्शन है आपके पास लोहा है, कोयला है, पेड़ पौधे हैं या फिर फिर से लोहा है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका पेड़ पौधे, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आते हैं हम लोग सिक्स पे। क्वेश्चन नंबर सिक्स में कहा जा रहा है कि वह फाल जिसमें किसी काम के करने या मना किया गया हो, इस इसे कौन से फ़ाल कहते हैं? फ़ेल कहते हैं, सॉरी फ़ाल नहीं होगा, फ़ेल होगा, फ़ेल कहते हैं। फ़ेल लाजिम, फ़ेल अमर, फ़ेल मुकर्रब मरकब या फ़ेल नहीं, ठीक है। तो राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर डी, फ़ेल नहीं, मना कर रहा है नहीं, मना कर रहा है नहीं, ठीक है, तो फ़ेल नहीं हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आते हैं सात पे। क्वेश्चन नंबर सात में आपसे देखिए कहा जा रहा है कि अहमद किताब पढ़ रहा है, अहमद किताब पढ़ रहा है, यह जुमला किस फ़ेल की मिसाल है? फ़ेल लाजिम, फ़ेल मुतअद्दी, फ़ेल मुस्बत और फ़ेल अम्र, ठीक है। तो राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, फ़ेल मुतअद्दी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आठ पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ में आपसे कहा जा रहा है कि इस फ़ेल का नाम बताएं जिसका असर फ़ाल तक महदूद ना होकर मफ़ऊल पर भी पड़ता हो। ऑप्शन से आपके पास फ़ेल नहीं, फ़ेल मुस्बत, फ़ेल मुज़ारी या फिर फ़ेल मुतअद्दी। तो राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर डी, फ़ेल मुतअद्दी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आते हैं नाइन पे। क्वेश्चन नंबर नाइन में आपसे कहा जा रहा है कि शाम में फूल मत तोड़ो जुमला किस फ़ेल की मिसाल है? फ़ेल मुनफ़ी, फ़ेल मुस्बत, ताफ़ुल लाजिम, फ़ेल मारूफ, ठीक है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा हमारा, फ़ेल मुनफ़ी हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आते हैं आ, हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे आएंगे। अगर क्वेश्चन नंबर दस की अगर हम बात करें तो कह रहा है कि प्यासी चौथी सिपा खुदा रातीन रात की, ठीक है, कुछ है यहाँ पे उसको पढ़ा जाएगा। शाहिल से सर पटकती थी मौज़े फ़िरात की, इस शेर में किस सनात का इस्तेमाल किया गया है? ऑप्शंस आपके पास है, ऑप्शंस को आप गौर से देखिए। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, सनात हुस्न तालील, ठीक है, यह हो जाएगा सनात हुस्न तालील। क्वेश्चन नंबर ग्यारह पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह में आपसे कहा जा रहा है सर के बाल सफ़ेद करने का क्या माने हैं? तो सर के बाल सफ़ेद करने का जो माने होता है वो हो जाएगा तजुर्बा कार होना। क्या हो जाएगा? तजुर्बा कार होना। ऑप्शन बी हमारा राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आते हैं बारह पे। क्वेश्चन नंबर बारह में कहा जा रहा है कि दोज़ख भरना का क्या माने हैं? दोज़ख भरने का क्या माने हैं? तो दोज़ख भरने का जो माने होगा वो हो जाएगा भूख को मिटाना, पेट को मतलब यहाँ पे दोज़ख के इससे लिया गया है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आते हैं थर्टीन पे। कहा जा रहा है देखा तो कल, देखा तो गुल हुआ हवा हुआ हुआ है, ठीक है, कुछ और ही गुल खिला हुआ है। इस शेर में शायर ने किस सनात का इस्तेमाल किया है? ऑप्शंस आपके पास है, राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सनात तजनीस हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आते हैं फोर्टीन पे। कहा जा रहा है कि मुहावरा ईंट से ईंट बजाना का क्या है माने होता है, ठीक है। ऑप्शन आपके पास है भाग जाना, ख़त्म करना, नफरत करना, चोरी करना। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी, ख़त्म करना, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर आते हैं फिफ्टीन पे, कहा जा रहा है कलाम में दो या दो से ज़्यादा ऐसे अल्फाज को इकट्ठा करना जो एक दूसरे की ज़िद हो, कौन सी सनात कहलाता है। ऑप्शन आपके पास है तो देख लीजिए यहाँ पे ए है, बी है, सी है, डी है। क्या होगा इसका राइट आंसर? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, सनात तज़ाद हो जाएगा। क्या हो जाएगा? सनात तज़ाद हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे कुछ पैसेज टाइप का है, इसको ध्यान से पढ़ना है। पढ़ने के बाद आप लोगों को यहाँ पर आंसर करना है। क्वेश्चन में कह रहा है मंदरजा बाला इक़्तिबास की सबक से माखूज़ है। यहाँ पे आप लोगों को कुछ ऑप्शंस दे दिया गया है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, सर सैयद का बचपन। ये जो है आपका सर सैयद का बचपन से लिया गया है। ऑप्शन नंबर बी हमारा यहाँ पे क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, सर सैयद का बचपन। क्वेश्चन नंबर सत्रह में आइए, कहा जा रहा है कि मंदरजा बाला इक़्तिबास के मुसन्निफ़ कौन हैं? सर सैयद अहमद खां हैं, अल्ताफ़ हुसैन हाली है, हयातुल्लाह अंसारी है, मौलवी अब्दुल्ला हक होगा। राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, अल्ताफ़ हुसैन हाली हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एटीन पे आइए, सर सैयद को कौन किसने पाला था? ठीक है, ऑप्शन है वालदा ने, आ, क्या है ये, चच्ची ने, मामा माँ बीबी ने, अब्बासी ने, किसने पाला था? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, माँ बीबी ने पाला था। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन पे आओ, कहा जा रहा है कि जब माँ बीबी का इंतकाल हुआ तो सर सैयद इस वक्त कितनी उम्र थी? तो उस समय सर सैयद की उम्र क्या थी आपको बतानी है, तो पाँच बरस उनकी उम्र थी। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आते हैं ट्वेंटी पे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में कहा जा रहा है इंतकाल से कुछ वक्त कबल खादमा ने कौन से कौन सा शरबत सर सैयद को पिलाया था? तो कौन सा शरबत पिलाया था? आम का शरबत था, फालसे का शरबत था, रूह अफ़ज़ा का शरबत था, या इनमें से कोई नहीं? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, फालसे का शरबत था। तो उम्मीद करते हैं कि आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना है। चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को दबा लीजिएगा ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर जाए। मिलते हैं अगले वीडियो।